Friends, Myself, Rahul Verma, IS Officer 2016, Welcome to Target IS. आज मैं आप लोगो को National Institute of Electronics and Information Technologies की vacancies के बारे मताऊंगा, जिसमें आपकी total 495 vacancies निकली है, 495 vacancies में आपकी Scientist Group A post है, आपकी 288, and Scientific and Technical Assistant Group B post है, 207. और ये सारी post सिर्फ और सिर्फ Electronics, Electronics and Communication, Computer Science और IT के students के लिए हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, टार्गेट आइस को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस particular section में आप लोगों को में इंजिन से रिलिटिड जॉब नोटिफिकेशन के बारे में बताऊंगा, प्रोपर गाइडेंस दूँगा उस से रिलिटिड और एक प्रोपर डिटेंड एनलिसिस भी बताऊंगा आपको, लास्ट यर्स के पेपर भी हो सकते हैं, बेस्ट पॉस्बिल तो वह भी आपको प्रोइड कर आँगा, फर्स्ट आपके डिजनिशन है आपकी संटिस्ट वी गृप ए पोस्ट है आपका, और संटिफिक और टेक्निकल असिस्टेंट गृप बी पोस्ट है, इसमें आपकी 288 विकेंशी है और इसमें 207 विकेंशी है और डेटिल क्लासिफिकेशन यहापे दिया हुआ है, और unreserved category में 119 है और यहाँ पर आपकी 87 vacancies है और rest of आपकी यहाँ पर 2 vacancies है चलिए और next देखते हैं आभी यहाँ पर सबसे important है यहाँ पर eligibility criteria, eligibility criteria में आपके पास B, B.Tech या M.Tech कोई भी आपके पास degree है तो आप eligible है इस particular post के लिए और इसमा आपकी field classifier करके लिए electronics, electronics, communication, computer science, IT, information technology और इस रिलिटर जो भी आपकी ब्रांच है वो सारी ब्रांच यहाँ पर eligible as particular branch के लिए electrical, civil, mechanical के student यहाँ eligible नहीं है particular group post B के लिए और scientific technical assistant A के लिए MSC, MS, MCA, B, B.Tech के student apply कर सकते हैं यहाँ पर आपकी ब्रांच आपकी सेम है electronics, electronics communication, computer science, IT यह सारी ब्रांच सेम है आपके मैं आपको suggest करूँगा कि अगर आपका B.Tech है या M.Tech है तो आप लोग scientist group A post के लिए apply करिए क्योंकि यहाँ पर आपका MSC और MSC और particular MCA के student भी apply कर सकते हैं और particular scientist group B में आपका written भी होगा medical assistant group A के लिए यहाँ पर age limit दी हुए अपर 30, SCST 35, OBC 33 and PWD 40 year तक eligible हैं आपके next आप लोग online apply कर सकते हैं discussion box में आपको detail दे दूँगा मैं आपके link दे दूँगा आपको तोहाँ पर जाके आप लोग apply कर सकते हैं application apply करने यह से पहले आप लोग how to apply प्रॉपर ली पढ़ लीजिए इसको आपको clear हो जाएगी सारी चीजे अगर यहाँ पर examination center की बात देखें तो यहाँ पर जो भी आपके इंडिया के इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट डिजेंस से जो भी आपके best possible cities हो सकती हो सारे option दिये हुए यहाँ पर तो आप इनको किसनी को भी option चूज कर सकते हैं ऐसे examination center application fees की बात करें यहाँ पर examination fees आपकी general category के लिए आपकी 800 रुपीज लगीगी SCSTPW दो women candidate के लिए examination fees नहीं लें यहाँ पर इसके बाद next आता आपका selection process selection process में आपको बता चुका हूँ सलेक्षन प्रोसेस की बात करें selection process आपका बेज्ड होगा written examination एग्जामनीशन एं इंटेव्यू पर तो scientist Б के लिए यह आपकी ग्रूप ए की पोस्ट है जिसके लिए आपको Examination देना पड़ेगा return Famizes और आपका scientific technical assistant post A या group B की post है जिसके लिए आपको स्रिफ और सिर्फ written examination देना पड़ेगा और यह आपका written examination होगा objective type का और OMR भेज़ड होगा आपका क्लिर इंटर्व्यू के लिए लोगों बताया है कि आपको selected candidates को sms और email के थुरू inform कर देंगे और rest of चीज आप लोग पढ़ सकते हैं verification of the documents important information citizenship reservations यह आप लोग पढ़ सकते हैं detailed notification दिया हुआ है website पर मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूँआ हो हाँ से आप लोग पढ़ सकते हैं proper instruction पढ़क लगिए आप लोग important instruction इसके बाद हम लोग देखते हैं सबसे important चीज है instruction से आप लोग instruction पढ़ सकते हैं चीज तरहीगे से इसके बाद देखते हैं स्लेवस और यहां पर अगर स्लेवस देखा जाए तो स्लेवस आपका सिंप्ली एलेक्ट्रोनिक्स और आइटी से रिलेटेड आपका स्लेवस है तो प्रॉपर नोटिट्रोनिक्स स्लेवस दिया हुआ है आप इसको पढ़ सकते हैं बहुत उची तरहीगे से और जेनरेक्स ने देखा जाए तो 35% आपका जो पोरिशन होगा पेपर का वो लॉजिकल रिजिन और अनेटिकल रिज तो टेक्निकल पोर्शन होगा आपका 65% और जेनरेक्स होगा आपका 35% डिलेशन अपडिया और कर रहेगा और नंबर और कोर्शन आएंगे 120 तो आपको सफिसिन टाइम लेगा पेपर को सौल करने के लिए नोटिफिकेशन में आप लोग प्रॉपरली जाके अपना स्लेवस चेक कर सकते हैं thank you for watching this video अगर इसमें कोई भी अगर आपको query है तो आप लोग मुझसे पूर सकते हैं thank you for watching this video